साहित्य जगत राश्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रीय शैक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्थु थे कक्षा बारा के लिए विश्वनात्र पाठी दोरा लिखित एच्छिक हिंदी की पाठ्थे पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास सामान्ने परिचे में संकलित पाठों पर आधारित शंकला साहित्य जगत कि इस शंकला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनिक काल के अंतरगत भारतेंदू युगीन गद्य प्रवृत्तियां और कविता भारतेंदू युगीन गद्य भारतेंदू युगीन गद्य में नई विधाओं का प्रारंभ या नवीनिकरण हुआ इनमें निबंध प्रमुख है भारतेंदू युग के साहित्यकार जीवन्त व्यक्तित्व वाले थे उनके व्यक्तित्व की च्छाप सबसे ज्यादा निबंधु में है निबंधु में व्यंग्यविनोद, हास परिहास, भरपूर मात्रा में मिलता है इनकी भाषा गंभीर विश्यों पर लिखते समय भी चुलबुली और खेत्रिय प्रयोगों से युक्त होती है पंडित प्रताब नारायन मिश्र, रचनाय, बात, समझदार की मौत है आदि राधा चरण गोस्वामी, रचना, यमलोग की यात्रा भारतेंदु, रचना, स्वर्ग में विचार सभा बालकृष्ण भट, रचनाय, आँक, नाक, कान, आदि इस युक के प्रमुख निबंधकार है इन निबंधों में अंग्रेजी और उर्दू शब्दों का प्रयोग धडले से हुआ है भारतेंदु, युग में प्राचीन नाटकों को नए रूप में धाला गया उन्हें नए युग की समस्याओं और यथार्थ से जोडा गया भारतेंदु, युग के नाटकों में कथनी और करनी के अंतर को प्रकट किया गया है इसलिए वे धार्मिक, सामाजिक एवं शासकिये प्रतिष्ठानों पर प्रहार करते हैं इस युग में उपन्यास लेखन की ओर भी ध्यान दिया गया श्री निवास दास ने परीक्षा गुरू और बालकृष्ण भट ने सौ अजान एक सुजान नामक उपन्यास लिखा राधा कृष्ण दास ने निस्सहाय हिंदू नामक उपन्यास लिखा लेकिन इस युग के सर्वाधिक प्रसिद्ध और लोगप्रिय उपन्यासकार बाबु देव की नंदन खत्री हैं इनके लिखे दो उपन्यास चंदरकानता और चंदरकानता संत्ति अत्यधिक प्रसिद्ध हुए ये अयारी और तिलस्मी उपन्यास हैं इन में अभूप पूर्व रोचकता और लोकप्रियता है किशोरी लाल गोस्वामी ने अधिक संख्या में उपन्यास लिखे जिन में आदर्श रमणी और लवंग लता प्रमुख है भारतेंदुने कुछ आप बीती, कुछ जग बीती नामक कहानी लिखनी शुरू की थी जिसे वे पूरा नहीं कर पाए शिवप्रसाद सितारे हिंद ने राज भोज का सपना नाम की कहानी लिखी इसकी अतिरिक्त भारतेंदुने कश्मीर कुसुम और बादशाह दर्पन लिखकर इतिहास लेखन और जयदेव का जीवन वृत्त लिखकर जीवन चरित लिखने की प्रवर्ति का भी प्रारंब किया भारतेंदुने नाटक पर जो निबंद लिखा है उसे हिंदी आलोचना का प्रारंब कह सकते हैं इसके अतिरित प्रेम घन ने श्रीनिवास दास के संयोगिता स्वेमवर पर समीक्षा लिखी भारतेंदु युग में हिंदी अपना रूप ग्रहन कर रही थी इसलिए भारतेंदु युग की रचनाओं की भाषा एक और अनगड है दूसरी और उसमें ऐसा खुलापन है जिसमें देशज, तदभव, तचसम और हिंदी में ग्रहन करने योग्य किसी भी भाषा के शब्द आ सकते हैं इनकी भाषा में खेत्रिय रंग उल्लेखनिय है दिशेश रूप से भारतेंदु के नाटकों की भाषा में इस काल की गध्य भाषा को हसमुक कहा गया है भारतेंदु युगीन गध्य की प्रवर्तियां भारतेंदु युगीन गध्य का उतकरिष्ट रूप नाटकों में मिलता है भारतेंदु युगीन नाटकों के गध्य में खड़ी बोली गध्य के विविधरूप दिखलाई पड़ते हैं ये गध्य जन बोलियों से मिलता जुलता है भारतिंदु युग के निबंधों में गद्य का जीवन्त रूप मिलता है भारतिंदु युग में व्यक्ति परक और ललित निबंध प्रभूत मात्रा में लिखे गए इस युग के निबंधों में निबंधकारों का जीवन्त व्यक्तित्व साफ जलगता है भारतिन्दु युग के निबंधों की भाषा में हिंदी खड़ी बोली के अनेक इस्तरों और रूपों का उपियोग मिलता है भारतिन्दु युग में गद्य लेखन के छेत्र में समीक्षा, उपन्यास, कहानी और इतिहास जैसी नवीन गद्य विधाओं का प्रवर्तन हुआ इस युग के लेखकों ने गद्य में अनेक भाषाओं के शब्दों का खुल कर व्योहार किया इससे इनके गद्य में एक प्रकार का खुलापन आया भारतिन्दु युग की कविता में भी नए विशयों का प्रवेश हुआ यद्यपी भारतिन्दु युग के काव्य की भाषा पारंपरिक ब्रजभाषा ही है फिर भी उसका कत्य आधनिक है उस ब्रजभाषा में भी गद्यात्मकता है भारतेंदु ने प्रबोधिनी जैसी कविता में देश की ततकालीन समस्याओं से पाठकों को अवगत कराया है उनकी ये काव्यपंक्तियां दृष्टव्य है अंग्रेज राज सुख साज सजे सब भारी पैधन विदेश चली जात इहै अतिख्वारी निजभाशा उन्नतिय है सब उन्नति को मूल बिनु निजभाशा ज्यान के मिटत नहिय कोशूल भारतेंदुने भक्ति परक और रीति काव्य जैसी कविताएं भी लिखी है तथा साथ ही साथ आधुनिक विचारों वाली कविताएं भी भारतेंदुने लोक प्रचलित काव्य रूपों में भी रचनाएं की उन्होंने अमीर खुसरों की तरह दो सक्खुने और चना जोर गरम जैसी शैलियों का भी प्रयोग किया भारतीन्दु मंडल के अन्य प्रमुख कवी प्रेम घन ने ततकालीन घटनाओं पर कविताएं लिखी जैसे दादा भाई नौरोजी को काला कहे जाने पर उन्होंने अपना क्षोब व्यक्त किया प्रताब नारायन मिश्र की कविताओं में टैक्स, अकाल, महंगाई जैसे विशेयों पर होली, फाग और लावनी जैसी जन प्रचलित का व्यशैलियों का प्रयोग किया गया है आदुनिक काल के अंतरगत भारतेंदू युगीन गद्य, प्रवृत्तियां और कविता साहित्य जगत के अंतरगत अभियाव सुनरहित ये कारिक्रम विशेयों जन डौक्टर संध्या सिंग, डौक्टर चंद्रा सदायत एवं लाल चंद राम, आलेक विश्वनात्रिपाठी, वाचनस्वर के चंदन और सुनिता चोहान, कार्यकारी नर्मान प्रभुदयाल खट ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे तथा नर्मान एवं प्रसुती दावुदयाल चत्रुवेदी